स्मृती उपवन में जाकर बात करते हैं अर्विन केजरीबाल और कहते हैं कि देखें मुफ्त बिजली का गणित तो सिर्फ हमको आता है और किसी को आता नहीं है इसलिए जो बात कह रहा है वो फालतु है उस पर जाना नहीं उसके आसपास देखेंगे तो ये बिजली फ्री देने का सिंतला बहुत पहले रहा है कितानों को रहा है अन जरीबों को रहा है और उसमें कोई अती नहीं बाती लेकिन इस समय ये चल निकला है और बहुत अच्छे ते चल निकला है दिल्ली में अर्विन केजरिवाल अगर वोट बटोडते हैं तो उसके पीछे ही एक बहुत बादाना पज्याती आता है और NCP इनको बड़ी मदद मिली क्या इनको वाकई ये मुफ्त विजली वाला जो मामला है ये वोटर्स को एक जूट करने का काम करना है क्या अब दिल्ली प्रदेश की अगर मैं बात करती हूं तो हमारे कोई एक मैट्रो सीटी उठा लीजे उत्रा ही बड़ा ये दिल्ली प्रदेश है तो उत्तर प्रदेश जो 25 करोड की आबादी वाला प्रदेश है वहां पी इस प्रकार के शहुते में अभी प्रियंका वाडरा जी ने यह क्या भी प्रकार का एक डारेशन किया था बर्वीन केज्रीवाल की ने भी किया और अकली शादर जी ने भी किया हैं तो यहां आघ सबको अच्छी तरीके से पता है आज जो जिस प्रकार से बिजली जो महया कराई जा रही है ग्रामीर शेत्स से लेके शैरी शेत्स तक और उत्पादन जो है वह भी बहुत जादा बढ़ गया है साड़ आठ हजार मेगावाट से बिजादा जो उत्पादन हमने बढ़ा दिया है सबस्टेशन इतने सारे बना दिये हैं बिजली चोरी जो है वह बहुत कम होगी इनके समय तो कुछ शेत्र ऐसे हुआ करते थे कुछ महले ऐसे हुआ करते थे हैं बिजली कर्मी जाई नहीं सकत बिल तो लेना बहुत दूर की बात है मुझे लगता है कि उतरपरिदेश की जनता जो है इस प्रकार की जो फ्रीबीस है उसके भैकावे में नहीं आए लेकिन इस तरह तो आनिला जी जो है जिस तरीके से दी जार जी मैं यह कहना चारा था आनिला जी इस तरी तो इनावे आ आम आदमी पार्टी आकर कि अगनित हमको मालूम है तो क्या उसको और ये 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 चल रहा है कई जगों पर सिक्का तो ये सिक्का चल क्यों रहा है ये भी समझे कि कोशिश करेंगे पंका शिवास्ता जी क्योंकि कॉंकि कॉंग्रेस की तरफ से आप अपनी बातें रख रहे हैं कॉंग्रेस ने इस तरह की बातों को पहले सोचा किसको मुफ्त विजली की आवश्चकता है किसको दी जानी चाहिए क्या वाकई उस पर कैपिटलाइज करके आज एक यूनीक फॉर्मूला आम आदमी पार्टी के पास है क्या सिर्फ कि आम आदमी पार्टी कम से कंग उत्तरप्रदेश को लेकर या देश को लेकर जो एक राजनियतिक विमर्शे उसमें कोई सीरियस किलाडी नहीं जिस तरीके से वो बात कर रहे हैं हमने यहां पर जो कहा जिसकारी जिक्र किया प्रियंका गांधी जीकियों से उन्होंने कि मुफ्ट कर देंगे दे देंगे तो जाहिर है वो कौन सी उनके पास समझ है और ये कैसी अर्फ्रेवस्था या अर्थिक समझ है ये अलग पुश्च्च है लेकिन उत्तरप्रदेश एक बेहत गंधीर तोर से गुजर रहा है और यहां पर कुछ बड़ी जो घर्म और जा जारी किया गया है युवाओं को लेकर हम अलग से घुश्चापतर जारी कर रहे हैं और उत्तरप्रदेश की तमान समस्याओं का अब ये नया इलाज कम से कम कॉंगर्स पार्टी समस्ती है कि महिलाएं जो प्रेम और करोना की प्रतीख है उन्हें राजनीत के केंद्र में ल जिसा पिटा एक लंबे अरसे से भारत के लोग जंद्र तो परलोग जंद्र बना देने का जो सिल्सिला है वो थम जाए चलिए कॉंग्रेस पार्टी एक लंबी रेखा खीच रही है परवाह देशकी सोमवार से शुक्रवार राद दस बजे टीवी नाइन भारत वर्षपर